Welcome back to my channel. तो आज मैं आप सबके लिए लेके आ गई हूँ यूपी स्टाइल में बहुत ही टेस्टी सा kathal ki sabji. तो यहाँ पे kathal को वॉश करके ले लेंगे और यहाँ पे ना कुकर में kathal को इस तरह से ऐड कर देंगे बॉयल्ड होने के लिए। तो kathal को इसमें डालने के बाद यहाँ पे हम लोग इसमें ज़रा सा पानी यूज़ करेंगे और उसके बाद ज़रा सा namak डालने के बाद यहाँ पे सारी ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसको रख देंगे बॉयल्ड होने के लिए और दो तीन सीटी के बाद ही हमारा बॉयल्ड होके रेडी हो जाएगा इस तरह से। जब ये बॉयल्ड हो जाए तो इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और ये देख लेंगे कि ये टूट रहा है कि नहीं। ये टूट रहा है तो मतलब ये बॉयल्ड हो गया है। उसके बाद कुकर में ऐड करेंगे ज़रा सा सरसों का तेल और सरसों का तेल ऐड करने के बाद ना ज़रा सा ही ज़ीरा इसमें यूज़ करेंगे। ज़रा सा ज़ीरा डाल देंगे और जितने भी kathal बॉयल करके रखे थे उसको भी इसमें डाल देंगे फ्राई होने के लिए। तो यहाँ पे जब तक हमारा kathal फ्राई होगा तब तक हम लोग चलते हैं मसालों की तरफ। तो यहाँ पे kathal में हम लोग खड़े मसाले का यूज़ करेंगे। तो जितना भी खड़ा मसाला यूज़ करना है सबको यहाँ पे तवे पे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और फ्राई होने के बाद इसको ना एक प्लेट में इस तरह से निकाल लेंगे और इसको निकालने के बाद इसको रख देंगे कुछ देर के लिए ठंडा होने के लिए। और यहाँ पे हमारा kathal है वो भी फ्राई हो गया था तो उसको भी एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसको निकालने के बाद उसको भी साइड में रख देंगे। यहाँ पे चार पांच pyaj काट लेंगे, दो खड़ा pyaj ले लेंगे, एक टमाटर, धनिया, खड़ा मसाला जो भून के रखा था और दो गांठ lahsan के, एक इंच adarak और तीन चार सूखा michra. अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो खड़ा मसाला था ना उसको हम लोग पीस लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे ही मसालों को मैंने पीस लिया है, लेकिन यूज इसमें से आधा ही करूँगी मैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो मसाला है वो पिस गया था। अब आती है मसालों की बारी। तो जो हमारा pyaj था, जो खड़ा pyaj था, उसको कट करके डाल दिए हैं। आधा lahsan इसमें से निकाल लेंगे और सारा lahsan, michra और adarak को पीस लेंगे। उसके बाद पीसने के बाद हमारा जो पेस्ट है वो कुछ इस तरह से बन के रेडी होगा और उसके बाद से इसको भी साइड में रख देंगे। अब कुकर में ऐड कर देंगे सरसों का तेल और जो सरसों का तेल होगा ना वो ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड करेंगे। जिस कुकर में मैंने kathal को फ्राई किया था उसी ही कुकर में मैंने दोबारा से ऑयल डाल दिया है और उसके बाद इसमें ज़रा सा जीरा ऐड कर दिया है। और जीरा ऐड करने के बाद यहाँ पे जितने भी pyaj को मैंने कट करके रखा था ना सबको इसमें डाल दिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं तीन चार pyaj मैंने कट किए थे, सारों को इसमें डाल दिया और रफली चॉप किया है। और उसके बाद इसमें थोड़ा सा lahsan जो मैंने बचा के रखा था उसको भी इसमें डाल देंगे और इसको डालने के बाद अच्छे से इसको फ्राई कर लेंगे। और फ्राई करने के बाद इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार namak, थोड़ा सा haldi और थोड़ा सा ही sabji masala। और उसके बाद सारी ही चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे बारी आ जाती है